बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम Capital Live with Aniqa। मैं हूं आपके साथ Aniqa Nisar. नाज़रीन, दुनिया भर में coronavirus ने मौत की लहर दौड़ा दी और हमारे हमसाए इस असना के अंदर बड़े बुरे तरीके से मुतासिर हैं। वहाँ वेंटिलेटर मिलना, ऑक्सीजन बेड मिलना, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स मिलना, ऑक्सीजन सिलेंडर मिलना, यहाँ तक कि एम्बुलेंसेज और हॉस्पिटल में पाँव रखने की जगह मिलना भी नामुमकिन हो गया है। Pakistan के हमसाए यानी भारत में हालात बहुत कशीदा हैं और अब गली कूचों के अंदर भी अमवात वाक़ होने लगी हैं। आ, हाल ये है कि अमीर और गरीब का फ़र्क किए बगैर, बूढ़े और जवान का फ़र्क किए बगैर अभी at this point in time Bharat के अंदर ये वबा जो है वो पूरे का पूरा भौंचाल मचाए हुए है। Pakistan के अंदर ऐसे हालात ना हो, इसके ज़िम्मेदार हुकूमत तो है ही है, लेकिन मैं और आप भी हैं, क्योंकि अगर हम हुकूमत की जारी की हुई हदायात पर मन्नो अन काम नहीं करते, उसी के हिसाब से नहीं चलते, तो फिर हम भी खुदा ना खास्ता, अल्लाह ताला ना करे और अल्लाह ताला हमें अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, हम भी भारत जैसे हालात देखेंगे। यहाँ बहुत सारे वेरिएंट्स जो कि म्यूटेटेड वर्जन्स ऑफ कोविड नाइन्टीन है वो भी Pakistan के अंदर आ चुके हैं, जिसके अंदर ऑफ कोर्स सरे फहरिस्त जो ब्रिटेन वाला कोविड नाइन्टीन का वेरिएंट है वो है। इसके अलावा जनूबी अफ्रीका का वेरिएंट भी Pakistan के अंदर आ चुका है और भी बहुत सारे वेरिएंट्स में म्यूटेट कर चुका है ये कोविड नाइन्टीन। Pakistan के अंदर कुल जो कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं वो तकरीबन साढ़े आठ लाख अब तक फर्स्ट वेव से लेकर अब तक हो चुके हैं, जिसके अंदर से तकरीबन सवा लाख से साढ़े सात लाख, सवा सात लाख से साढ़े सात लाख के बीच में लोग रिकवर कर गए हैं और टोटल अमवात जो है Pakistan के अंदर तकरीबन बीस हज़ार के करीब हैं। पहली लहर और दूसरी लहर के कंपैरिजन में तीसरी लहर बहुत ही ख़तरनाक है, क्योंकि हर रोज़ तकरीबन सौ से ज़ायद लोगों की जानें जा रही हैं। ऐसा पहली और दूसरी वेव में नहीं देखने में आया था और ये वाले कोविड नाइन्टीन की वेव की वायरलेंस भी ज़्यादा है, यानी बहुत तेज़ी से ये फैल भी रहा है। ऐसी सूरत हाल में क्रिटिकल केयर के अंदर पाँच हज़ार से ज़ायद लोग मौजूद हैं और शहरों के अंदर वेंटिलेटर्स ख़त्म होने लगे हैं, भरने लगे हैं, ऑक्सीजन बेड्स भरने लगे हैं, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स भरने लगे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ही परसों एक प्रेस ब्रीफिंग की थी जिसके अंदर उन्होंने बड़ी गंभीर सूरत हाल की तरफ इशारा किया। लेकिन क्या आप और मैं हुकूमत की बात सुनने को तैयार हैं? एन सी ओ सी ने हिदायत दी हैं कि परसों यानी सैटरडे आठ तारीख से लेकर सोलह तारीख यानी अगले संडे तक इंटर प्रोविंशियल मूवमेंट बंद कर दी जाएगी, बैन कर दी जाएगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद कर दी जाएगी, रेस्टोरेंट दुकानें शॉपिंग मॉल्स, इसके अलावा होटल सब बंद होंगे। इसके साथ साथ टूरिज़्म रिजॉर्ट्स भी बंद होंगे और टूरिज़्म के मकामात तक जाने वाली सड़कों को भी बंद किया जाएगा। ना सिर्फ ये, Pakistan के अंदर जो मौजूद तफरीही पार्क्स हैं उनको भी बंद कर दिया जाएगा। ये सिर्फ से इसीलिए किया जा रहा है ताकि पाकिस्तानियों की जान बचाई जा सके। Pakistan में सत्तर साल से ज़ायद लोगों की वैक्सीनेशन, साठ साल से ज़ायद लोगों की वैक्सीनेशन और अब पचास साल से ज़ायद लोगों की वैक्सीनेशन भी वॉक इन हो रही है। इसके साथ साथ चालीस साल से ज़ायद लोगों को ये तंबीह की जा रही है और गुजारिश की जा रही है कि वो वैक्सीनेशन के लिए अपने आप को रजिस्टर करवाएं ताकि Pakistan के अंदर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेट करके इस वबा से बच सकें। मेरी भी आप लोगों से यही दरख्वास्त है कि खुदारा अगर आप चालीस साल से ऊपर के हैं तो अपने आप को रजिस्टर करवाइए और फौरी तौर पर वैक्सीनेशन करवाइए। अगर पचास साल से ऊपर हैं तो डबल वन डबल सिक्स के ऊपर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर भेज कर अपने अपॉइंटमेंट लीजिए और साथ ही साथ वैक्सीनेशन करवाइए। हमारे साथ आज इसी मौजू के ऊपर जो दो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ आपसे करवाऊंगी। Dr. Naseem Akhtar साहिबा मौजूद हैं, Pakistan Institute of Medical Sciences PIMS अस्पताल इस्लामाबाद में मौजूद, उसकी ये कोविड वार्ड की इंचार्ज हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ Dr. Mumtaz Ali Khan साहब भी हैं जो कि national IPC focal person हैं, एनआईएच में होते हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने ज्वाइन किया। दोनों से बात करूंगी लेकिन एक ब्रेक के बाद। Welcome back after break. Doctor Naseem, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी। आपने तो coronavirus को बड़ी करीब से देखा है, मरीजों के फॉर्म में भी, क्योंकि आप कोविड वार्ड की इंचार्ज थी और ख़ुद भी सफ़र किया, आप खुद भी इस चीज़ से गुजरी हैं, मैं भी इस चीज़ से गुजरी हूँ। बड़ी अजीब व गरीब सी बीमारी है, बड़े लॉन्ग टर्म इसके असरात मुरतब होते हैं, लेकिन लोग इसको अभी भी डॉक्टर साहिबा सीरियस नहीं ले रहे। पहली वेव में, दूसरी वेव में और अब तीसरी वेव में आप पिम्स के कोविड वार्ड के अंदर क्या हालात देखती हैं, किस तरह से मुख्तलिफ है ये वाली वेव पहली दो वेव्स के कंपैरिजन में?
जी, थैंक यू वेरी मच. पहली वेव में तो हमने देखा कि लोग बहुत घबराए हुए और डरे हुए नजर आते थे और वो एस ओ पीज़ पर कुछ ज़्यादा अमल करते थे। ऑल्दो जिस तरह से हमारी एक्सपेक्टेशन थी उस तरह से तो नहीं था, लेकिन फिर भी एक खौफ था कि सब लोग एक दूसरे को कम से कम इतनी हिदायत ज़रूर करते थे कि एस ओ पीज़ पर अमल करना चाहिए। लेकिन जब कोविड की पहली वेव गुजरी और हमारे नंबर ऑफ पेशेंट्स काफ़ी रिड्यूस हो गया, तो फिर वो जो खौफ की फ़िज़ा थी वो काफ़ी हद तक कम हो गई, स्टिग्मा भी घट गया। जैसे आपको पता है, जैसे किसी को पता चलता था कि कोविड का इन्फेक्शन हो गया है तो बहुत सारे लोग एक दूसरे को बताते भी नहीं थे और थोड़े स्ट्रिक्टली उसके ऊपर अमल कर रहे थे। लेकिन अब यह है कि क्लिनिक में ख़ासतौर पर हॉस्पिटल के अंदर हमने देखा है कि कोविड पॉजिटिव केसेस होते हैं और वो ख़ासतौर पर प्राइवेट क्लिनिक्स के अंदर मैंने नोटिस किया है कि लोग पॉजिटिव भी होते हैं और वो आके सामने बैठ जाते हैं और फिर आपको पता चलता है कि ये कोविड का केस है। सो यानी जिस तरह से एस ओ पीज़ पर हम चाह रहे थे कि अमल दरामद हो, वो बिल्कुल भी अब नज़र नहीं आ रहा और क्राउडिंग इतनी ज़्यादा है, क्लोज स्पेसेस के अंदर छोटे छोटे अस्पताल बनने हुए हैं, उसमें पेशेंट्स का रश इतना ज़्यादा होता है कि वो कोई सोशल डिस्टेंसिंग उनके दरमियान बरकरार नहीं रही। और लोगों ने मास्क, ये ये ज़रूर हमने देखा है कि मास्क पहनने की जो फ्रीक्वेंसी है वो थोड़ी बढ़ गई है, ख़ासतौर पर जिन जगहों पे ये मैंडेटरी किया गया है कि आपने मास्क के बगैर नहीं आना, तो वो लोग मास्क पहन के आते हैं। लेकिन स्टिल जहाँ पे आप पब्लिक स्पेसेस हैं, जहाँ पे आप देखें कि बाज़ार हैं, मार्केट्स हैं, प्लाजाज हैं, जहाँ पे लोग जाके शॉपिंग करने जाते हैं या सब्ज़ी मंडी है, आप बड़े करीब से आप लोगों को देख सकते हैं कि उन्होंने कोई मास्क वास्क नहीं पहना होता और अगर वो पहना भी हुआ है तो वो आया नाक से नीचे होता है या ठोड़ी से नीचे उसको लगाया हुआ होता है। सो ये ये कैजुअल एटीट्यूड जो है वो हमें सेकेंड और थर्ड वेव में देखने को मिला है। और ख़ासतौर पर अब चूँकि पेशेंट्स बहुत ज़्यादा हमारे बढ़ गए, कुछ हमारे प्रोविंसेस के अंदर, इवन पंजाब में आप देखें, केपी में देखें, इवन इस्लामाबाद में काफ़ी ज़्यादा नंबर बढ़ गया, तो आ, लोगों का एटीट्यूड इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करता है और जो वो सीरियसनेस जो हमें शो करनी चाहिए थी वो एज अ नेशन हमने नहीं शो की इसमें।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक वो कहा जाता है कि जी जितनी भी अमवात वाक़या हो रही हैं वो सारी की सारी कोरोना की नहीं है, लेकिन जो अस्पताल हैं वो कोई पता नहीं कौन सी कंस्पिरेसी करके सारी की सारी अमवात को कोविड नाइन्टीन की अमवात में डाली जा रहे हैं। ऐसी कोई बात है क्या? ऐसा है कि बाकी जितनी भी अमवात हो रही हैं उनको भी कोविड नाइन्टीन की अमवात जाहिर किया जा रहा हो?
नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, पहली वेव में हमें काफ़ी प्रॉब्लम्स होते थे। कई दफ़ा पेशेंट्स हमारे हॉस्पिटल में लाए जाते थे जो ब्रॉड डेड होते थे, यानी जो रास्ते में वफात पा जाते थे और हॉस्पिटल पहुंचते थे तो हमें ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता था कि ये कोविड की वजह से फौत हुए हैं या कोई और मसला है। तो उस वक्त हमने ये किया था कि हम सैंपल ज़रूर ले लेते थे और उस वक्त तक हम डेड बॉडी को वुरसा के हवाले नहीं करते थे जब तक हम ये कंफर्म नहीं कर लेते थे कि ये कोविड की वजह से डेथ हुई है या नहीं हुई है। तो अभी भी सिचुएशन इसी तरह की हॉस्पिटलाइज जो पेशेंट होते हैं उनका कोविड टेस्ट लाजमी होता है। और ये भी मैं बताती चलूँ कि जो कोविड का इन्फेक्शन है वो ज़रूरी नहीं कि वो आइसोलेशन में ही हो। हमारे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको बहुत सारी बीमारियां हैं, ख़ास तौर पर शुगर के पेशेंट हैं, दिल की बीमारियों वाले मरीज़ हैं, डायलिसिस के पेशेंट हैं, ट्रांसप्लांट वाले पेशेंट हैं, यानी तरह तरह की बीमारियों वाले पेशेंट हैं। और ऑन टॉप ऑफ that अगर उनको कोविड का इन्फेक्शन भी हो जाए तो ज़रूरी नहीं कि वो कोविड से मुतासिर हो के ही फौत हों, उनकी अंडरलाइंग जो डिजीज़ होती है वो भी बीच में वर्स हो रही होती है मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर। तो दोनों चीज़ें एट अ टाइम वो एग्जिस्ट कर रही होती हैं, तो जो मोर्टेलिटी का बायस बनती हैं। सो ये कहना कि सिर्फ कोविड का लेबल लगा लगा देना कि हर हर डेड बॉडी को, ऐसा नहीं है। टेस्टिंग ज़रूर होती है और हमें पता होता है कि कौन सी मौत जो है वो किस वजह से हुई है।
Right doctor Naseem. Doctor Mumtaz, मैं आपकी तरफ आऊँगी।
क्या डिफरेंस है इन स्ट्रैंड्स में जो कि अब की म्यूटेशंस आ रही हैं, साउथ अफ्रीकन है, कोई इंडियन है, कोई यूके की है, और जो ओरिजिनल कोविड नाइन्टीन था, इसके असरात कैसे मुख्तलिफ हैं? क्या बीमारी ज़्यादा खौफनाक हो गई है? क्या बीमारी जो हमारी बुज़ुर्ग आबादी है उससे हटके यंग आबादी पर भी आ रही है? How is it different doctor Mumtaz?
Thank you Aniqa. Definitely जो इस वक्त हमारे पास वेरिएंट है, वेरिएंट में थोड़े से चेंजेस पिछले से डिफरेंट डेफिनेटली है। इसमें स्पेशली जो uh, अगर ज़्यादा हम डीपली जाए और ज़्यादा केसेस का एनालिसिस करें तो एज ग्रुप में कोई इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन इस वक्त भी हमारे पास यंगर एज जो है वो इन्फेक्ट हो रहा है। इसमें बच्चे भी शामिल है, कुछ हमारे पास केसेस बच्चों में भी रिपोर्ट हो रहे हैं और आल्दो के ज़्यादा सीरियस नहीं हो रहे हैं, लेकिन बच्चों में रिपोर्ट हो रहे हैं। दूसरा जो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है वो ये है कि इसकी जो कंटिन्यूटी है या जो इन्फेक्टिविटी पीरियड है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है। पहले हम जब केसेस का टेंथ डे हुआ करता था और सिम्टम्स नहीं होते थे तो टेस्ट करके वो नेगेटिव हो जाते थे। अब वो कुछ अरसे के लिए प्रोलॉन्ग हो जाते हैं, मींस फिफ्टीन डे पे या ट्वेंटी डेज़ पे वो नेगेटिव हो जाते हैं। तीसरा जो इसमें एक और डिफरेंस है कि इसलिए ज़्यादा ट्रांसमिसिबल है, ये एक से दूसरे को ज़्यादा जल्दी और तेज़ी से फैलता है। लाइक अगर एक फैमिली में केस एक केस मौजूद हो तो वो दूसरे बच्चों तक और बाकी फैमिली मेम्बर्स तक ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। तो ये कुछ डिफरेंसेस इस वेरिएंट या जो नया वायरस है इस साल पिछले से डिफरेंट है, वो इस सूरत में डिफरेंट है कि ज़्यादा इन्फेक्टिविटी है, ज़्यादा सवेयर केसेस आ रहे हैं और ज़्यादा बच्चों की तरफ ज़्यादा फैल रहा है और फैमिलीज़ में ज़्यादा ये स्प्रेड कर रहा है।
Right. अच्छा, ये ये भी बता दीजिएगा कि कुछ शहमगोइयाँ चल रही हैं कि जो वैक्सीन है वो शायद यूके वेरिएंट के लिए कारआमद नहीं है, या शायद भारतीय वेरिएंट के लिए कारआमद नहीं है, या मुख्तलिफ वेरिएंट्स के लिए कारआमद नहीं है। क्या ऐसी बात है कि वैक्सीन जो है वो पहले कोविड नाइन्टीन के लिए तो ठीक थी, लेकिन उसके बाद वाले आने वाले कोविड नाइन्टीन के लिए सही नहीं है डॉक्टर मुमताज़?
आ, आ, ऐसे है कि जितनी भी ये वायरसेस है, जैसे इन्फ्लुएंजा वायरसेस है या आ, ये जो कोविड वायरस है, इसमें चेंजेस तो आती रहती हैं और इसलिए एक साल की वैक्सीन अगले साल के वेरिएंट या वायरस के ख़िलाफ़ कारआमद नहीं होती। लेकिन इस वक्त जितनी भी वेरिएंट इस वक्त अवेलेबल है साउथ अफ्रीकन के अलावा बाकी तमाम के ख़िलाफ़ इस वक्त जो अवेलेबल वैक्सीन है वो कारआमद भी है। कुछ केसेस में ये बता रहे हैं कि साउथ अफ्रीकन जो वेरिएंट है उसमें ये ज़्यादा कारआमद नहीं हो सकता, लेकिन कुछ हद तक उसमें भी कारआमद है। हंड्रेड परसेंट तो किसी एक भी वायरस के ख़िलाफ़ ये कारआमद नहीं है। जितनी भी वैक्सीन है इन इस वक्त इनकी एफिकेसी सेवेंटी से लेके एटी परसेंट या एटी फाइव नाइन्टी परसेंट तक है। और वैक्सीन का जो एक गलत कंसेप्ट लिया जा रहा है वो ये कि शायद जो बंदा वैक्सीन लगाता है उसको इन्फेक्शन ही नहीं होगा। इन्फेक्शन डेफिनेटली बाज़ लोगों को हो सकता है जिन्होंने वैक्सीन लगाए हो, लेकिन बाद में इसकी सिविरिटी इतनी नहीं होती जितनी अनवैक्सीनेटेड लोगों में होती है।
राइट। अच्छा डॉक्टर नसीम, पिछले टाइम भी एक वक्त आया था कि कोविड के बिस्तर भरी जा रहे थे, लेकिन अभी तो पिछले प्रेस प्रेस ब्रीफिंग में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने बड़ी खौफनाक किस्म की पिक्चर पेंट की है कि लाहौर के अंदर 97 परसेंट और बाकी शहरों के अंदर कई जगह पर 100 फीसद बिस्तर भरने लग गए हैं। What does this mean, what does this tell us? क्या अवाम नेग्लिजेंट है या फिर ये वायरस ज़्यादा ताकतवर है या फिर इस बार वायरस का जो अटैक है वो ज़्यादा सीरियस है?
जी, मिली-जुली सी बातें हैं इसमें। सिर्फ ये कह देना कि सिर्फ अवाम की नेग्लिजेंस है, गलती है जिसकी वजह से सब कुछ हो रहा है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो वायरस के स्ट्रेन्स हैं वो सर्कुलेट कर रहे हैं, जिसमें एक यूके वेरिएंट भी है और साउथ अफ्रीकन ब्राज़ीलियन वायरस के नमूने भी कुछ मिले हैं और अब ये भी खबरें हैं कि शायद इंडियन वायरस जो है वो उसका जो स्ट्रेन है वो भी Pakistan में शायद वो पाया पाया जा रहा हो, क्योंकि उसके ऊपर अभी हमें हतमी नहीं मालूम कि ये स्ट्रेन अभी है ही Pakistan में या नहीं है। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि जो यूके वेरिएंट था या जो दूसरे वेरिएंट्स हैं, जो न्यू वेरिएंट्स हैं, उनमें फैलाव कदरे ज़्यादा था पहले उस वेरिएंट के मुकाबले में जो कि चाइनीज़ वायरस था जो ओरिजिनेट किया था वुहान से। तो चेंजेस वायरसेस के अंदर आती रहती हैं वक्त के साथ साथ। मोस्टली ये चेंजेस जो है वो अच्छी चेंजेस होती हैं, यानी या तो वायरस उस म्यूटेशन के दौरान ख़त्म हो जाता है या उसकी विरुलेंस जो है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ऐसी चेंज आ जाती है वायरस के अंदर कि एक बिल्कुल डिफरेंट किस्म का वायरस जन्म लेता है जिसकी प्रॉपर्टीज़ अपने ओरिजिनल वायरस से मुख्तलिफ होती हैं। सो, ये वेरिएशंस आती रहेंगी और शायद अगर ये खुदा न खास्ता कोविड की पेंडेमिक इस तरह से चलती रही तो मज़ीद वेरिएंट्स आने का डर है। आ, लेकिन आ, ये मैं कहूँगी कि हर वेरिएंट एक जैसा नहीं है, कुछ का फैलाव भी ज़्यादा था, उनकी मोर्टेलिटी भी ज़्यादा थी। हमने ये देखा कि पिछले वायरस से अगर लोग जो मुतासिर होते थे वो एक वक्त में अगर फ़र्ज़ करें कि पाँच लोग मुतासिर हो रहे हैं तो इस नए स्ट्रेन से एक वक्त में दस या पंद्रह लोग मुतासिर हो रहे थे, यानी एक ही घर में ज़्यादा लोग मुतासिर हो रहे हैं। अभी भी ये तादाद काफ़ी ज़्यादा है, अगरचे हमने ये नोटिस किया है कि थोड़ा सा ठहराव या स्टेबिलिटी इसमें आई है, ख़ास तौर पर अगर आप इस्लामाबाद की स्टैटिस्टिक्स देखें तो स्लाइटली कमी भी देखने को आ रही है। लेकिन स्टिल मैं समझती हूँ कि अवाम का और हम सब का ये फ़र्ज़ है कि हम सारे एस ओ पीज़ के ऊपर अमल करें। वेरिएंट जो कोई भी हो, चाहे वो यूके वेरिएंट हो, चाहे वो इंडियन वा, वाला हो या साउथ अफ्रीकन हो, क्योंकि ट्रांसमिशन का तरीका एक है कि खांसने और छींकने से फैलता है और सरफेसेस को टच करने से फैलता है। तो कहने का मतलब ये है कि ट्रांसमिशन का चूँकि मेथड एक ही है, रूट एक ही है, तो हमारे जो एस ओ पीज़ हैं वो चेंज नहीं होते। सो उनके ऊपर हमें ख़ास तौर पर देखना चाहिए कि हमने उनको फॉलो किया है कि नहीं किया। स्ट्रेन्स तो आते रहेंगे, म्यूटेशंस भी होती रहेंगी।
राइट। अच्छा डॉक्टर नसीम, मैं अभी ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आऊंगी, उसके बाद फिर डॉक्टर मुमताज से भी बात करेंगे। See you after the break.
Welcome back after the break. नाजरीन, coronavirus एक ख़तरनाक बीमारी जिसका अभी तक फ़िलहाल कोई इलाज नहीं सिवाय ये कि प्रिवेंशन की जाए और वैक्सीन लगवाई जाए। तो मैं एक बार फिर दरख्वास्त करूंगी आप सबसे कि जो जो चालीस साल से ऊपर है वो अपने आप को वैक्सीन के लिए रजिस्टर कराएं और पचास साल से ऊपर के लोग जाकर वॉक इन वैक्सीनेशन कराएं। अपने शनाख्ती कार्ड नंबर को डबल वन डबल सिक्स पर भेजें, अपॉइंटमेंट भी आ जाएगी, वॉक इन भी करा सकते हैं। डॉक्टर मुमताज़, एक बात तो जो जनरली अवाम के अंदर पाई जाती है वो ये कि पहली वेव के अंदर जो फर्स्ट वेरी फर्स्ट वेव थी उसके अंदर लोगों ने coronavirus को बड़ा सीरियसली लिया था और कोविड नाइन्टीन के हवाले से एस ओ पीज़ को फॉलो करना भी हमें बड़े वाज़े तौर पर नज़र आ रहा था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तानी अवाम जिस तरह से है, हमारा एटीट्यूड बड़ा रिलैक्स हो जाया करता है किसी भी मुश्किल के लिए। कोविड नाइन्टीन की थर्ड वेव Pakistan के अंदर, इसके लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है कि जो एन सी ओ सी की हिदायत हैं उनको फॉलो किया जाए, एस ओ पीज़ को फॉलो किया जाए, एंड फॉर एग्जांपल नहीं करता कोई फॉलो तो फिर क्या होगा? Pakistan क्या भारत वाली सूरत हाल में आपको जाता हुआ नज़र आ रहा है?
अगर हम कंपेयर करें पिछले साल के वेव वन या पहला जो वेव था और अब का अगर हम कंपेयर करें तो इसमें हम दो तीन चीज़ें डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। पिछले साल जब ये फरवरी में शुरू हुआ और हमारे पास चंद एक केसेस थे, एक का दुक्का केसेस से स्टार्ट हुआ था, फिर लोगों में रिस्पांस लेवल बड़ा अच्छा था, लोग एस ओ पीज़ को फॉलो कर रहे थे और वायरस भी इतना वेरुलेंट नहीं था, इतना ज़्यादा एग्रेसिव नहीं था। थर्ड वेव की अगर हम बात करें तो थर्ड वेव में आ, लोग बिल्कुल एस ओ पीज़ फॉलो नहीं कर रहे हैं, बाज़ारों में उसी तरह जा रहे हैं जैसे नॉर्मल हालात में जाया करते थे और आ, दूसरी तरफ से वायरस भी ज़्यादा एग्रेसिव है, ज़्यादा जल्दी इसकी ट्रांसमिशन है, ज़्यादा तेज़ फैलता है और ज़्यादा सवेयर केसेस इस वक्त कम्युनिटी में स्प्रेड हो रहे हैं और कम्युनिटी में डिटेक्ट हो रहे हैं। और अगर हम हॉस्पिटल के सिचुएशन देखें तो पिछले साल की बनिस्बत डेफिनेटली इस साल हमारे पास पब्लिक और प्राइवेट हॉस्पिटल दोनों में सहूलियात अवेलेबल है, वेंटिलेटर्स अवेलेबल है, आइसोलेशन बेड्स अवेलेबल है, लेकिन उस हिसाब से अगर हम देखें तो हमारे पास केसेस भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मुसलसल हॉस्पिटल्स में इस वक्त सेवेंटी टू एटी परसेंट जो बेड्स हैं वो ऑक्यूपाइड है, ऑक्सीजन बेड्स ऑक्यूपाइड है, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स जो है वो ऑक्यूपाइड है और लोग फिर रहे हैं, उनको पब्लिक प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जगह ही नहीं मिलती। और अगर कम्युनिटी की बात करें तो तकरीबन हर घर में, हर दूसरे तीसरे घर में इस वक्त लोग बीमार हैं और वो ऐसे लोग हैं जो टेस्ट भी नहीं करते, जो डायग्नोज भी नहीं होते और इस चक्कर में वो आगे पीछे फिरते भी रहते हैं और इस बीमारी को वो स्प्रेड कर रहे होते हैं। सो डेफिनेटली बेहिसी लोगों की बढ़ गई है और वायरस की जो विरुलेंस है या उसकी जो एग्रेसिवनेस है वो भी बढ़ रहा है। तो ये सूरत हाल।
पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए, पाकिस्तानी पब्लिक के लिए डेफिनेटली डेफिनेटली ये ख़तरनाक हो सकता है। और इंडिया जैसे सूरत हाल तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पिछले कई दिनों से हमारे पास पॉजिटिविटी डाउन हो गई है। 11 परसेंट से ये इस वक्त आज की जो लास्ट ट्वेंटी फोर आवर की पॉजिटिविटी है वो तकरीबन 8.98 परसेंट है। सो केसेस ऑलमोस्ट पाँच हज़ार के आसपास चल रहे हैं, लेकिन पॉजिटिविटी कुछ कम हो गई है।
राइट right. अच्छा, अब ज़रा चलते हैं इनके सिम्टम्स, इसकी प्रेजेंटेशन की तरफ भी। डॉक्टर साहिबा, जिस तरह से बीमारी इंसानी जिस्म को मुतासर करती है और जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करती है, हर शख्स के लिए डिफरेंट होता है। मेरे घर में पांच लोग मुतासर थे, पांचों की सिम्टम्स बड़े ही मुख्तलिफ थे। ऐसी सूरत हाल में आ, Pakistan के अंदर ये जो थर्ड वेव चल रही है, ये अपने आप को कैसे प्रेजेंट कर रही है? इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन अपने आप को कैसे प्रेजेंट कर रहा है?
जी, जैसे मैंने कहा कि मिक्सचर्स ऑफ सिम्टम हो सकता है। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि कोविड पेशेंट का जो टेस्ट होता है वो पॉजिटिव आ जाता है, लेकिन पेशेंट को कोई भी अलामत नहीं होती। इसको हम कहते हैं कि एसिम्टोमेटिक प्रेजेंटेशन। जैसे कि घर में एक बंदा पॉजिटिव है तो हम कहते हैं कि बाकी लोग अपनी स्क्रीनिंग कर लें, तो उनमें से कुछ और भी पॉजिटिव आ जाते हैं जिनको कोई अलामत नहीं होती, कोई फीचर्स नहीं होते। सबसे जो कॉमन प्रेजेंटेशन हमने देखी है कोविड के अंदर वो ये है कि तेज़ बुखार का होना। इसमें हमने ये भी देखा है कि कभी कभी वो बुखार 102, 103 और 104 तक भी जा रहा होता है। और बहुत सारी जगहों पे ये भी देखने को हमें मिला है कि इसको टाइफाइड फीवर बना दिया जाता है या मलेरिया का इन्फेक्शन बना दिया जाता है या कोई और, ख़ासतौर पर टाइफाइड के साथ तो कन्फ्यूजन हमेशा क्रिएट रहती है कि शायद इतना तेज़ बुखार जो है वो टाइफाइड की वजह से है। सो uh, मैं ये कहूँगी कि इवन कोविड वायरस इन्फेक्शन के साथ भी इतना तेज़ बुखार हो सकता है, इसलिए इसको अननेसेसरीली ये समझ लेना कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है और उसको एंटीबायोटिक दे देना, ये कोई अक्लमंदी नहीं है। ये एक ही एक इसकी प्रेजेंटेशन है तेज़ बुखार। इसके साथ साथ हमने देखा है कि जिस्म में दर्द की शिकायत बहुत ज़्यादा होती है पेशेंट्स को, लॉस ऑफ टेस्ट और स्मेल जो है वो भी कुछ लोग आके बता रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा हमने एक चीज़ जो डिफरेंट देखी है पिछली दोनों वेव्स के मुकाबले में, वो ये था कि डायरिया के साथ ज़्यादा लोग प्रेजेंट करें। डिफ्यूज़ सा पेट में दर्द होता है, क्रैम्प्स पड़ रहे होते हैं और डायरिया होता है और बॉडी एक्स और बुखार, ये सब चीज़ें हो रही होती हैं। और जैसा कि आपको पता है कि बेसिकली तो रेस्पिरेटरी वायरस है, तो सांस की शिकायत हो सकती है लोगों को, हर किसी को नहीं होती। मेजॉरिटी पेशेंट एसिम्टोमेटिक ही रहते हैं। हल्का फुल्का बुखार और हल्का फुल्का जिस्म में दर्द हो सकता है, लेकिन ऐसे पेशेंट्स हमारे पास हॉस्पिटल्स में आ रहे हैं जो बेसिकली रेस्पिरेटरी सिम्टम्स के साथ हैं, जिनको खांसी होती है और उनको आहिस्ता आहिस्ता ये सांस लेने में दुश्वारी महसूस हो रही होती है। शुरू में वो अच्छा फील कर रहे होते हैं, लेकिन जब डिजीज़ की प्रोग्रेशन हो रही होती है तो जब वो एक्सर्शन करते हैं, थोड़ा चलना फिरना शुरू करते हैं, तो एकदम उनका जो सांस है उनको खुद से फील होने लगता है कि सांस लेने में दिक्कत हो रही है, थकावट महसूस हो रही है, चेस्ट में भारीपन महसूस हो रहा है। तो ये वो पेशेंट हैं जिनमें बेसिकली रेस्पिरेटरी सिम्टम्स आ रहे होते हैं। जब आप उनकी सेचुरेशन चेक करें तो वो यकीनन मेजॉरिटी की ड्रॉप हो रही होती है जिनको जिनमें ये अलामात पाई जाती हैं। सो, ये जो थोड़ा सा डिफरेंस हमने नोटिस किया है कि जीआई सिम्टम्स या जो पेट वाली अलामात हैं वो हमने ज़्यादा देखी हैं इस वेव में।
राइट right. अच्छा डॉक्टर मुमताज़, अब मुझे आखिरी सवाल करना है आप दोनों से, पैगाम लेना चाहूँगी, अवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? कुछ दिन रह गए ईद में, ईद के बाद तक लॉकडाउन चलेगा, what is your message to the general public?
अवाम को मैं यही पैगाम देना चाहूँगा डॉक्टरों की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से कि एस ओ पीज़ को फॉलो करें। अगर किसी में सिम्टम्स नहीं है लेकिन वो भी वायरस कैरी कर सकता है। अगर कोई ये समझता है कि वो मास्क नहीं पहनेगा क्योंकि उनको प्रॉब्लम ही नहीं है, उनको खांसी ही नहीं है, लेकिन वो फिर भी वायरस कैरी कर सकते हैं। वो बातें करते हुए, वो खांसते हुए, वो छींकते हुए ये वायरस दूसरों तक पहुंचा सकता है। तो मास्क ज़रूर पहने। उस सूरत में बहुत लाजमी है मास्क जब आप किसी गैदरिंग में जाते हैं, बाज़ार में जाते हैं, दोस्तों में जाते हैं या घर से बाहर निकलते हैं। और बाज़ारों में कम से कम जाएं। अभी ईद के दिन आने वाले हैं, शॉपिंग्स पे कम से कम लोग घर से जाएं, महदूद शॉपिंग करें, लिमिटेड रहें और बच्चों को बाज़ारों में ना लेके जाएं। हाथ बार बार धोएं, हैंड सैनिटाइज़ करें जहाँ पे आपके पास हाथ धोने का सिस्टम मौजूद ना हो। और जितना आप अपना ख्याल रख सकेंगे उतना ही आप दूसरों का ख्याल रख सकते हैं। खुदा न खास्ता अगर आपकी वजह से किसी फैमिली में वायरस चला जाए, उस फैमिली में डेथ हो जाती है या वो लोग बीमार हो जाते हैं, तो आपको पता ही नहीं होगा और कितना आप दूसरों का नुकसान कर चुके होंगे। तो बेहतर यही है कि आप एहतियात करें और इस वायरस को एहतियात की वजह एहतियात से एहतियात से और हिफाजती तदाबीर से हम अपने घरों में आने से रोक दें।
राइट यही सवाल मैं Dr. Naseem आपकी तरफ भी लेकर आऊंगी, क्या पैगाम देना चाहेंगी अवाम को कि क्या वो एहतियाती तदाबीर करें, किस तरीके से ईद गुजारें?
देखिए, मैं समझती हूँ कि ईदें बहुत सारी आएंगी इंशाअल्लाह ताला, अगर ज़िंदगी है तो ईदें भी बहुत सारी मिलेंगी हमें और ये कोई आखिरी ईद नहीं है खुदा न खास्ता। बहुत सारे त्यौहार होते हैं, बहुत सारे खुशी के मौके आते हैं, बहुत सारी गैदरिंग्स होती हैं घरों में। लेकिन मैं समझती हूँ कि इस पेंडेमिक में हमें ख़ास तौर पर यह ख्याल रखना है कि ज़िंदगी जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आपने एक दूसरे से मिलना है तो मिलने के बेशुमार तरीके हैं। जिस तरह हम एक दूसरे से बात कर रहे हैं, स्काइप के थ्रू बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे हम चैटिंग कर सकते हैं। इस कदर टेक्नोलॉजी आम हो चुकी है कि हर घर में मोबाइल फ़ोन्स और सब कुछ मौजूद है। तो मैं समझती हूँ कि अगर हमने अपने फ्यूचर में अच्छी ईदें गुजारनी है और एक अच्छी लाइफ और अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है हमने अपने अजीज़ों रिश्तेदारों से जिसमें हम मिल पाएंगे इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में, तो अभी का जो टाइम है इसमें थोड़ा सा हमें सब्र इख्तियार करना होगा, थोड़ी सी अपने ऊपर ये एक पाबंदी लगानी होगी कि हमने इन एस ओ पीज़ का ख्याल रखना है और घर बैठ के ही अगर हम अपनी इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए एक दूसरे से मिल लें तो ज़्यादा मुनासिब है।
राइट बहुत शुक्रिया। Dr. Naseem Akhtar हमारे साथ मौजूद थी, Dr. Mumtaz Ali Khan हमारे साथ मौजूद थे।
नाज़रीन, इस वबा से बचने का तरीका सिर्फ एक ही है और वो ये कि एहतियाती तदाबीर के साथ साथ वैक्सीनेशन की तरफ जाया जाए। इसके अलावा इस बीमारी से बचना बड़ा मुश्किल है। आप सोच रहे होंगे कि हम तो बिल्कुल हेल्दी हैं, हमारे मामलात तो बिल्कुल ठीक हैं, कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है, लेकिन ये बीमारी इस कदर अनप्रडिक्टेबल है कि ये जवान और हट्टे कट्टे लोगों को भी निगल चुकी है। इसीलिए खुदारा अपने लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए, इस मुल्क के लिए एहतियाती तदाबीर को फॉलो करें और इस ईद को ज़रा सादगी से गुजार लें। Aniqa Nisar को इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।